जी हाँ, हेलो एवरीवन, welcome. सो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि जो आपका दिसंबर का एग्ज़ाम हुआ है अभी दिसंबर 2023 का, उसका Cut Off कितना जाने की उम्मीद है, ठीक है। सो let's see, यहाँ पे दो तीन चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। The first thing is कि एग्ज़ाम का लेवल अगर बढ़ता है तो Cut Off कम जाता है ऑब्वियसली। आपने देखा कि मार्च वाले एग्ज़ाम के कंपैरेटिवली जो जून वाला एग्ज़ाम हुआ था वो डिफ़िकल्ट था, ये चीज़ सबको पता है और सबने ये चीज़ बोली, हर किसी ने ये चीज़, हर लर्नर ने बोली कि जून वाला एग्ज़ाम बहुत डिफ़िकल्ट था कंपैरेटिव टू उससे पहले वाले एग्ज़ाम, मार्च वाले एग्ज़ाम के मुकाबले, है ना। और सभी डरे भी हुए थे कि भाई क्या बनेगा, हमारा तो कुछ क्लियर नहीं हो पाएगा, सिर्फ पचास क्वेश्चन ठीक करके आए हैं। बट the thing is कि Cut Off उतना ही ड्रॉप हो गया। अब ये देखिए, ये जो Cut Off है ये जून ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री का Cut Off आपके सामने रखा है मैंने। यहाँ पे आप साफ साफ देखिए, अनरिजर्व्ड कैटेगरी यानी कि जो जनरल कैटेगरी है उसका जे आर एफ का जो Cut Off है, जे आर एफ का वो वन एटी एट गया, यानी कि तीन सौ में से एक सौ अठासी, ये अबाउट आपके, अ, सिक्सटी टू परसेंट के नियर बाय बनेंगे। और जो असिस्टेंट प्रोफेसर का Cut Off है that is one seventy, ये आपका फिफ्टी सिक्स परसेंट के नियर बाय बनेगा, है ना, तीन सौ में से, है ना, ये टोटल थ्री हंड्रेड में से, हाँ। सो आप एक चीज़ यहाँ पे अब देखिए कि एक सौ सत्तर नंबर की वे बात कर रहा है तीन सौ में से। कहने का मतलब कि अगर आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं और आपके अगर पेपर वन, क्योंकि जब पेपर टू डिफ़िकल्ट आता है तो पेपर वन ईजी आता है कंपैरेटिवली, है ना। इस बार भी ऐसा ही हुआ, paper one was easy then paper two. अगर पेपर वन ईजी है तो आपके पेपर वन में पचास में से पैंतीस क्वेश्चन तो ठीक हो सकते हैं। Thirty five multiply by two सत्तर, यानी कि अगर सत्तर नंबर आपके, यहाँ से ध्यान से देखिए इस चीज़ को कि अगर आपके सत्तर नंबर, एक मिनट इसको थोड़ा हाईलाइट कर देते हैं, कि अगर आपके सेवेंटी मार्क्स जो हैं, अगर आपके सेवेंटी मार्क्स जो हैं वो पेपर वन में जा रहे हैं, that means कि सौ नंबर आपको पेपर टू में चाहिए। सौ नंबरों का मतलब क्या हुआ कि पचास क्वेश्चंस, है ना। अगर फिफ्टी क्वेश्चंस आपके पेपर टू में ठीक हो रहे हैं and thirty five questions paper one में ठीक हो रहे हैं तो आपका नेट क्लियर हो रहा है, और वो भी जनरल कैटेगरी में। अगर मैं नीचे कैटेगरीज बदल दूं तो आप देखो इससे भी कम है दूसरी कैटेगरीज में। अब ई डब्ल्यू एस का वन फिफ्टी फोर कितना कम, वन सेवेंटी से देखो वन फिफ्टी टू, एस सी के लिए तो और कम हो गया, वन फोर्टी टू हो गया, एस टी के लिए और कम हो गया, है ना। मतलब कहने का मतलब जनरल कैटेगरी वाले भी अगर पेपर टू में पचास और पेपर वन में पैंतीस क्वेश्चन ठीक करके आ रहे थे जून वाले एग्जाम में, तो उनका नेट क्लियर हो रहा था आराम से, है ना। तो अभी इस बार वाला जो एग्ज़ाम हुआ है दिसंबर वाला, ये सुनने को मिला है कि भाई बच्चे बोल रहे हैं कि मैम जून वाले से भी डिफ़िकल्ट आया था एग्ज़ाम। अब मैंने क्वेश्चन पेपर देखा नहीं है, मैं आपको रिव्यूज़ के अकॉर्डिंग बता रही हूँ कि ज़्यादातर लर्नर्स ने कहा कि जून वाले से ज़्यादा डिफ़िकल्ट था। बाकी कई ऐसे बच्चे जिनको इकोनोमेट्रिक्स या मैथमेटिक्स बिल्कुल नहीं आता था, उन्होंने कहा बहुत ज़्यादा टफ था।
जिन बच्चों ने पढ़ा हुआ था बेसिक मैथ्स इकोनोमेट्रिक्स, उन्होंने कहा कि सो सो था, मॉडरेट था एग्जाम का लेवल, ठीक है। सो इसके बारे में अभी मेरी तरफ से कोई श्योरिटी नहीं है क्योंकि मैंने पेपर नहीं देखा, लर्नर्स ने ऐसा बताया। तो उसके अकॉर्डिंग अगर देखो तो आपका कट ऑफ जून वाले से ज़्यादा तो जाएगा नहीं, है ना, बिकॉज एग्ज़ाम जहाँ तो मैं कह सकती हूँ कि जून जितना ही डिफिकल्ट था या इससे भी ज़्यादा डिफिकल्ट था, तो इससे ज़्यादा तो कट ऑफ जाएगा नहीं। यानी कि आप वही चीज़ सोच के देखो कि अगर आप पेपर टू में पचास नंबर लेके आ रहे हो जनरल कैटेगरी, और पेपर वन में पैंतीस क्वेश्चंस ठीक करके आ रहे हो और पेपर टू में पचास क्वेश्चंस ठीक करके आ रहे हो, तो आपके नेट के तो चांसेस हैं यहाँ पे। सिर्फ जनरल की बात कर रही हूँ, बी सी एस सी इससे भी कम चाहिए, है ना। That's the thing, exam difficult आता है तो कट ऑफ कम होता ही होता है, ठीक है। तो जो बच्चे अपने इकोनॉमिक्स के एग्ज़ाम में पचास से साठ क्वेश्चन ठीक करके आए हैं ना जनरल कैटेगरी वाले, वो अपना पूरा उम्मीद रख कर चलिए कि हो जाएगा, फाइन। यही चीज़ मुझे आपसे डिस्कस करनी थी। तो मुझे कमेंट्स में बताइएगा कि आप में से कौन-कौन से स्टूडेंट्स हैं जिनको लगता है कि हमारे पचास से साठ क्वेश्चंस जो पेपर टू इकोनॉमिक्स है सौ में से पचास से साठ क्वेश्चन हम ठीक करके आए हैं, ठीक है। कमेंट में मुझे इसके बारे में बताइएगा। और जो हमारा कोर्स है जून ट्वेंटी ट्वेंटी फोर के लिए लाइव लॉन्च हो चुका है एप्लीकेशन पर, चौदह तारीख से इसकी क्लासेस शुरू हैं। आप अभी एनरोल कर लीजिए बिकॉज हमको वेट नहीं करनी सारा, क्योंकि हमको डिटेल में पढ़ना है तो टाइम कम है। अगर रिजल्ट की वेट करते जाएंगे तो टाइम बीत जाएगा। तो मैं चौदह दिसंबर से क्लासेस शुरू कर रही हूँ, आपको एनरोल करना है ताकि आप लाइव क्लास हर कोई देख सके। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, अभी डिस्काउंटेड रेट भी चल रहा है काफ़ी। And thank you so much, best of luck for your results.